So the question here is 150 workers were engaged to finish a job in a certain number of days. तो हमने 150 workers को engage किया है कोई भी एक काम को एक फिक्स डे के अंदर खत्म करने के लिए। But 4 workers dropped out on second day, 4 more workers dropped out on third day and so on. लेकिन हर एक दिन 4 वर्कर कम होते हुए जा रहे हैं, तो ऑब्वियसली वर्कर्स कम हो रहे हैं, तो फिर हमारा जो फिक्स डे था उससे ज़्यादा दिन लग जाएगा काम को खत्म करने के लिए। The same has happened here, it took 8 more days to finish the work. वो काम को खत्म करने के लिए जितने दिन हमने फिक्स किया था उससे 8 दिन ज़्यादा लगे हैं। तो फिर find the number of days in which the work was completed. तो फिर हमें ये पता करना है कि कितने दिन के अंदर वो काम खत्म हुआ है। तो पहले हम क्या करते हैं, पहले एज्यूम कर लेते हैं कि जो जितने दिन हमने फिक्स किया था पहले से काम खत्म करने के लिए वो उसको हम कोई भी एक वेरिएबल एज्यूम कर लेते हैं। तो फिर मैं यहाँ पे लिखूंगा let the number of days. तो फिर हमने कितने वर्कर्स के लिए एज्यूम किया था, 150 वर्कर्स के लिए। Number of days taken by 150 workers to complete the job और टू फिनिश द जॉब, उसको हम ले जाएंगे से एक्स, एक्स दिन है वो काम को ख़त्म करने। एंड मैं ये बता दूं, जब भी तुम्हें वर्कर एंड जॉब रिलेटेड काम कर रहे हो, हमें क्या करना है, हर एक चीज़ को यूनिट के हिसाब से लेना है। मतलब हर एक दिन, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ क्या क्या अजम्पशन हमें करना पड़ेगा। हमें ये पता करना पड़ेगा अगर एक वर्कर एक दिन में जितना काम करता है उसको हम ले जाएंगे 1 यूनिट का काम, ठीक है। तो फिर एक वर्कर एक दिन में सोच लो कि 1 यूनिट काम करता है, तो फिर बताओ उसके हिसाब से 150 वर्कर एक दिन में कितना काम करेंगे, ऑब्वियसली 150 टाइम्स ज़्यादा हो जाएगा काम, तो 150 यूनिट्स सोच लो कि काम कर रहे हैं। तो फिर अगर 150 वर्कर एक दिन में 150 कर रहे हैं तो फिर बताओ एक दिन हमने लिया था तो एक दिन में कितना काम करेंगे, एक्स टाइम्स बढ़ जाएगा ये यूनिट, तो 150 एक्स यूनिट हो जाएगा टोटल काम। तो फिर हमारा ये जो जॉब है इसका टोटल जो काम या फिर टोटल यूनिट, कितना यूनिट का काम है यहाँ पे, 150 एक्स यूनिट का काम है टोटल जॉब जो है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे हम लिखेंगे the total job is 150 x unit. तो फिर अभी देखते हैं हमारा जो सिचुएशन हुआ है वहाँ पे क्या दिया है, दिया है कि पहले दिन जो है कितने वर्कर्स हैं, 150 वर्कर्स थे। सेकेंड डे में हमारे वर्कर्स कम होके कितना हो गए, 146 वर्कर हो गए। तो पहला दिन का जो काम है कितना काम हुआ होगा, ऑब्वियसली 150 यूनिट का काम हुआ होगा। एंड सेकेंड डे में 146 यूनिट का काम हुआ होगा। एंड थर्ड डे में अगर 142 वर्कर्स वहाँ पे थे, 142 वर्क, 142 यूनिट का काम हुआ होगा। और सिमिलरली ऐसे कितने दिन हुआ है, यहाँ पे दिया गया है कि 8 मोर डेज लगा है, मतलब जितना दिन हमने अज्यूम किया था उससे 8 दिन ज़्यादा लगा है। तो हमने कितना दिन अज्यूम किया था, हमने अज्यूम किया था एक्स डेज। तो फिर यहाँ पे टोटल कितने दिन हो गए, ऐसे ही एक्स प्लस 8 डेज हो गए, ठीक है। एंड वो वहाँ पे कितने वर्कर्स थे यह हमें नहीं पता, लेकिन एक्स प्लस एट तक, एक्स प्लस एट डे तक हमारा काम चला था। तो उसके हिसाब से टोटल कितना काम हुआ होगा, पहले दिन 150, सेकेंड डे में 142 यूनिट, थर्ड सॉरी 146 यूनिट, थर्ड डे में 142 यूनिट एंड सो ऑन। ऐसे एक्स प्लस एट नंबर होंगे, वो सबको मिलाएंगे तो टोटल हमारा जो यूनिट का काम होगा, टोटल यूनिट का काम कितना है, 150 एक्स यूनिट है। तो फिर हर एक दिन का यूनिट का काम को हम ऐड करेंगे तो फिर टोटल यूनिट आ जाएगा हमारा। तो अभी देखते हैं लेफ्ट साइड में जो है क्लियरली एक एपी का एपी दिया गया है, देखो 156, 146, 142, एवरी डे 4 माइनस होता हुआ जा रहा है। तो फिर पहले हम क्या करेंगे, लेफ्ट साइड का जो एपी है उसका यहाँ पे देख सकते हैं सम का फॉर्मूला पुट करना है। तो फिर ये जो एपी है यहाँ पे ए कितना है, यहाँ पे ए है 150 एंड डी कितना है, डी इज 146 माइनस 150 और माइनस फोर, नेगेटिव फोर होगा ऑब्वियसली क्योंकि ये घटता हुआ जा रहा है। तो फिर अभी हमारा क्या हो जाएगा, सम का फॉर्मूला क्या है, एन बाई टू, यहाँ पे लिख लेता हूँ पहले formula, two A plus N minus one into D, that should be equal to 150 into x. So n by 2, what is the n here, total x plus 8 numbers है, तो फिर यहाँ पे n हो गया x plus 8 upon 2, यहाँ पे 2a, a कितना है, a is 150 plus n minus 1 means again x plus 8 minus 1 into d, d is negative 4। Value put कर लिया हमने, अभी इसको सॉल्व करेंगे तो फिर हमें x का वैल्यू मिल जाएगा। तो सॉल्व करते हैं आगे। So this becomes x plus 8 upon 2, ये हो जाएगा 300 plus x plus 7 whole into negative 4 equal to 150 x। अब ये 2 को राइट साइड को ले जाएंगे तो ये हो जाएगा x plus 8 whole into 300 minus 4 को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये हो जाएगा minus four x minus four into seven equal to minus twenty eight is equal to one fifty x and 2 को राइट साइड ले आए हैं हम, यहाँ से लेफ्ट से राइट को लाएंगे तो 2 मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो अभी ये हो जाएगा x plus eight whole into ये हो गया 300 minus twenty eight which is equal to two hundred seventy two minus four x equal to ये हो गया three hundred x. Let's solve further.
Now let's multiply these two. Then x into 272, that will be 272x, x into 4x, that is minus 4x square, 8 into 272, that will be equal to 8 2 just 16, 8 7 just 56, 8 2 just 16, 1 5, 16 5 21. Next 8 into 30 minus 4, that is equal to 32x, which is equal to 300x. Now this becomes negative 4x squared, 272 minus 32, that will be 240x plus 2176 is equal to 300x. Now 300x को लेफ्ट साइड ले आते हैं, negative 4x square plus 240x plus 2176 minus 300x is equal to 0. ये हो गया negative 4x square, 240 minus 300, that is equal to minus 60x plus 2176 equal to 0. अभी नेगेटिव मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये हो गया 4x square plus 60x, ये हो जाएगा negative, sorry negative 2176 is equal to 0. ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गया हमें, इसको और थोड़ा भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं। मैं अगर इससे 4 कॉमन ले लूँगा तो यहाँ पे रहेगा x square plus 15x, ये हो जाएगा 4 5 जा 20, 4 4 जा 16, 4 4 जा 16। So now this is 4 को राइट साइड को ले जाएंगे तो 4 डिवाइडेड होकर 0 हो जाएगा। ये हो गया x square plus 15x minus 544 equal to 0. अभी इसको हमें क्या करना है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जैसे सॉल्व करते हैं वो सॉल्व करके यहाँ पे x का वैल्यू फाइंड आउट करना है। सो यहाँ पे हम middle term split method apply कर लेते हैं या फिर फैक्टराइजेशन प्रोसेस जिसे कहते हैं। हम क्या करेंगे, मिडिल टर्म जो है 15 को ऐसे ब्रेक करेंगे, अगर ऐड करेंगे तो प्लस 15 तो आएगा ऑब्वियसली, 15 को ही स्प्लिट कर रहे हैं तो, लेकिन मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव 544 आएगा। तो फिर क्या होगा, that will be x square plus I think 32x minus 17x, ये हो गया 32 minus 17 equal to 15, then 32 times 17 equal to 544। तो ठीक है, negative 544 is equal to 0. So now taking x common, this becomes x plus 32 minus taking 7 minus 17 common, this becomes also x plus 32. So now the answer is, or the factorization is x plus 32 whole into x minus 17 is equal to 0. Now you have to assume each of the expression to be 0. So here x plus 32 will become 0 or x minus 17 will be equal to 0. If x plus 32 becomes 0, so x equal to negative 32, or if x equal x minus 17 equal to 0, x becomes 17. Obviously negative 32 cannot be considered because x is the number of days. So number of days can't be negative. Hence x becomes 17. Means हमने जो फिक्स किया था वो है 17 डेज। यहाँ पे क्वेश्चन दिया है इन हाउ मेनी डेज और find the number of days in which the work was completed, कितने दिन में काम खत्म हुआ। हमने जो अज्यूम किया था पहले वो है 17, लेकिन काम कितने दिन में खत्म हुआ, द वर्क और द जॉब गॉट फिनिश्ड, 8 दिन ज़्यादा लगे हमें, in x plus 8 days which is equal to 17 plus 8 equal to 25 days। तो फिर काम जो है हमारा 25 डेज में ख़त्म हुआ है।